Hello student, welcome to Study of Commerce. तो मैं अपने चैनल पे एक प्लेलिस्ट नई ऐड करने जा रही हूँ जो कि है आपकी MIS की, management information system. ठीक है, तो इस प्लेलिस्ट में हम पूरा management information system के बारे में समझेंगे। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट वीडियो रहेगा जिसमें हम बात करने वाले हैं कि एक्चुअल में आपका ये जो management information system होता है या MIS होता है, इसका क्या मतलब होता है। ठीक है, तो इस वीडियो में केवल हम इसका इंट्रोडक्शन समझेंगे, यानी इसका मीनिंग समझेंगे। ठीक है, तो अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा आगे के और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो management information system में अगर हम बात करें तो इसमें तीन वर्ड्स आते हैं, मैनेजमेंट, इंफॉर्मेशन और सिस्टम। ठीक है, तो management information system आपका एक ऐसा सिस्टम होता है, मीन्स एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें आप कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो बिजनेस से रिलेटेड और वो मैनेजमेंट को प्रोवाइड करते हो, और मैनेजमेंट क्या करता है उसी के बेस पे अपने बिजनेस में डिसीजंस लेता है। तो वही जो सिस्टम प्रोवाइड करता है या जो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, एक यूजफुल या वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन जो मैनेजर्स को प्रोवाइड कर रहा है, जिसके बेस पे मैनेजर्स बिजनेस में डिसीजंस ले रहे हैं, वही क्या कहलाता है, management information system कहलाता है। ठीक है, तो इसके नाम से ही क्लियर है कि ये एक सिस्टम होता है, मीन्स एक सिस्टमेटिक मैनर में करने वाला एक प्रोसेस होता है। ठीक है, कुछ रूल्स रेगुलेशंस के को फॉलो करते हुए ही इसको किया जाता है, अपने मन से कुछ भी नहीं किया जा सकता। ठीक है, हम बिजनेस के रूल्स रेगुलेशंस को फॉलो करते हुए जब कुछ इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं मैनेजर्स को, जिनके बेस पे मैनेजर डिसीजन लेता है, तो वही क्या कहलाता है, आपका MIS कहलाता है। तो चलिए अब इसकी डिफिनीशन देख लेते हैं हम। An MIS is a system that provides managers with the necessary information to make decisions. तो ये एक ऐसा सिस्टम होता है जो मैनेजर्स को नेसेसरी इंफॉर्मेशन यानी जरूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, जिसके बेस पे मैनेजर क्या करता है, डिसीजन लेता है बिजनेस में अबाउट एन ऑर्गेनाइजेशन ऑपरेशन, कि ऑर्गेनाइजेशन को ओवरऑल कैसे हमें ऑपरेट करना है, कैसे मैनेज करना है, इसका डिसीजन ये इन्हीं इंफॉर्मेशन के बेस पे मैनेजर लेता है। ठीक है, MIS professionals help firms realize maximum benefit from investment in personal equipment and business process. ठीक है, तो MIS प्रोफेशनल्स जो होते हैं वो हेल्प करते हैं फर्म्स को मैक्सिमम प्रॉफिट रियलाइज करने में इन्वेस्टमेंट से, ठीक है, इक्विपमेंट से, बिजनेस प्रोसेस से। तो ओवरऑल ये हमारे फ्यूचर के लिए हेल्पफुल होता है और हमारे बिजनेस में डिसीजन मेकिंग के लिए बहुत ज्यादा मदद करता है। ठीक है, आगे देखते हैं।
MIS is a people oriented field with an emphasis on service through technology. तो MIS basically एक पीपल ओरिएंटेड फील्ड है क्योंकि पीपल के थ्रू ही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है मैनेजर को, ठीक है। और ये बेसिकली सर्विस प्रोवाइड करती है, एक तरीके की इंफॉर्मेशन दे रही है, मीन्स एक सर्विस प्रोवाइड कर रही है, वो भी टेक्नोलॉजी की मदद से, ठीक है, क्योंकि इसमें टेक्नोलॉजी का भी यूज किया जा रहा है management information system में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं हम लोग कि management information system और कंप्यूटर साइंस दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है। तो MIS और CS में क्या डिफरेंस होता है तो हम ये समझेंगे। तो management information system is the study of how people use technology to manage information, ठीक है। तो जो management information system होता है बेसिकली हमें वो ये बताता है कि हमें जो ये जो टेक्नोलॉजी मिली है इसका मदद, इसकी मदद से या इसकी हेल्प से हम कैसे इंफॉर्मेशन को मैनेज करें और मैनेजर्स तक प्रोवाइड करें एक यूजफुल इंफॉर्मेशन, ठीक है। डेटा को कहाँ पे स्टोर करके रखें, कैसे डेटा को प्रोसेस करें और कैसे हम इंफॉर्मेशन को एक वैल्यूएबल या यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करें और मैनेजर्स को प्रोवाइड करें ताकि वो डिसीजन ले सके। तो यही हमें MIS प्रोवाइड करता है। It includes both the hardware and software. तो इसमें सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों आ जाते हैं। तो हार्डवेयर हमारे ऐसे आइटम्स होते हैं जो फिजिकली हम जिन्हें छू सकते हैं और टच कर सकते हैं, और सॉफ्टवेयर तो हमारे प्रोग्राम्स होते हैं, ठीक है। Use to store, process and retrieve information. तो हम इन्हीं की मदद से, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की मदद से अपने डेटा को स्टोर करते हैं, उनको प्रोसेस करते हैं और एक इंफॉर्मेशन के फॉर्म में उन्हें कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं कंप्यूटर साइंस का क्या मतलब होता है। Computer science is the study of how computers work. तो कंप्यूटर साइंस में हम ये पढ़ते हैं कि कंप्यूटर कैसे काम करेगा। It includes the design and implementation of computer system. तो इसमें हमारा कंप्यूटर को कैसे डिजाइन किया गया है, कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है कंप्यूटर सिस्टम को, ये सारी चीजें हम पढ़ते हैं। मीन्स ओवरऑल हम कंप्यूटर साइंस में ये पढ़ते हैं कि कंप्यूटर काम कैसे करता है, कैसे इसको बनाया गया है, कैसे इसको इम्प्लीमेंट किया गया है। लेकिन ये जो MIS होता है, MIS बेसिकली उसमें हम कंप्यूटर को या टेक्नोलॉजी को यूज करके एक डेटा को यूजफुल इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हैं और मैनेजर्स को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं जिसके बेस पे वो फ्यूचर, फ्यूचर में या बिजनेस में अपने डिसीजन लेता है, ठीक है। तो I hope आपको दोनों का मतलब भी क्लियर हो गया होगा और MIS का मतलब भी क्लियर हो गया होगा। वीडियो अगर पसंद आएगा तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। Thanks for watching.